हाँ जी बच्चों तो चैप्टर नाइन का ही ये पार्ट सी कंटिन्यू करते हैं। Healthy eating for pre schoolers अब हमने शिशुओं के बारे में तो पढ़ लिया कि उनको कैसा पोषण चाहिए, क्या उनकी आवश्यकताएँ हैं। अब हम पढ़ेंगे स्कूल जाने से पहले विद्यालय पूर्व बच्चे तो इनकी उम्र क्या होती है? तीन से छः साल तक। इनकी क्या आवश्यकता है? तो यही इस चित्र में दिखाया है। फ्रूट्स भी चाहिए, अनाज भी चाहिए, प्रोटीन भी चाहिए और सब्ज़ियाँ भी चाहिए। और ये जो बच्चे हैं, ये बच्चों उछलने, कूदने, एनर्जी बहुत होती है इनमें और ये एक जगह टिक के बैठने वालों में से नहीं है, बहुत ऊर्जा होती है और इनको वैरायटी ऑफ़ फ़ूड अच्छा लगता है। और जो कलरफुल फ़ूड हो, जो हैंडी हो, हाथ में पकड़ के खा लें जिसको, है ना? और इन्हें खुद से खाना बहुत अच्छा लगता है तो ऐसी चीज़ें दें, ऐसा खाना ना दें, प्ले स्कूल में भी जाते हैं जो उनके लंच में बिखर जाए, है ना? लिक्विड्स ना दें, कहने का मतलब ये है, फ्रूट्स काट के दें तो सारे पोषक तत्व उसमें होने चाहिए। तो कुछ कुछ यही बातें इस चित्र के द्वारा समझाई गई हैं, लेकिन हम अपने चैप्टर पे चलते हैं और कि हम, हमें क्या क्या पढ़ना है इसके अंदर। आगे चलते हैं बच्चों। बैलेंस फ़ूड देना चाहिए, संतुलित आहार, जिसमें सारे आपने अभी फ़ूड ग्रुप्स पढ़े थे, खाद्य समूह पढ़े थे, पाँच होते हैं अनाज और अनाजों से बने पदार्थ, दूध और दूध से बने पदार्थ, दाल और दाल से बने दालें और फलियाँ, दालें और उनके प्रोडक्ट्स, पल्सेस जिसको कहते हैं। और इसके अलावा आपने milk and products, milk products भी पढ़ा था, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स भी पढ़ा था, फैट्स एंड ऑयल्स भी पढ़ा था। तो पाँचों खाद्य समूह हैं, उसमें से इसमें आहार लेना चाहिए। इस तरह से बच्चों की प्लेट रेडी करनी चाहिए, किसी भी पोषक तत्व की कमी ना हो। और मैंने अभी आपको पीछे बताया था अपनी लास्ट वीडियो में उनकी कमी से कौन-कौन से रोग हो जाते हैं, तो उनके रोगों के नाम और किस पोषक तत्व की कमी से होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। ये बच्चे को दिखा रहे हैं कि उस एक पिक्चर के ज़रिए कि किस फूड का क्या रोल है हेयर के लिए, हार्ट के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए, आईज़ के लिए, है ना। तो हम ऐसी कलरफुल पिक्चर्स अपने बच्चों को भी दिखा सकते हैं। आईज़ के लिए कौन सा विटामिन रिस्पॉन्सिबल होता है? विटामिन ए। विटामिन ए हमें किससे मिलता है? लाल पीले फल और सब्जियों से, स्पेशली गाजर से। तो हम कैरेट अपने बच्चों को बता सकते हैं, प्ले स्कूलर्स को, है ना।
ये हैंडी फ़ूड की फ़ोटो है, जो कटलेट्स हैं, एप्पल्स हैं, फ्रेंच फ्राइज़ हैं, इस तरह की चीज़ें कटे हुए हम अपने बच्चों को हेल्दी चीज़ें बच्चों को खाने में दे सकते हैं, जो गिरता नहीं है खाना। देखिए आप लंच में कैसे सैलड दे सकते हैं काट के, फ्रूट सैलड। एक और चीज़ आप पढ़ेंगे इसमें, जो स्पेशल बच्चे होते हैं, विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चे, उनको हम क्या ध्यान रखें खाना और आहार देते समय, है ना, उनको स्पेशल ध्यान की ज़रूरत होती है, ये भी आप इसमें पढ़ेंगे। तो बच्चों चलते हैं प्री स्कूल। कौन से बच्चे? वो बच्चे होते हैं विद्यालय पूर्व बच्चे। उम्र क्या होती है इनकी? एक से छः साल तक। शिशु आप पढ़ चुके हो, बहुत एनर्जेटिक होते हैं बच्चे, एक्टिव होते हैं, ठीक है, और इनका भी ग्रोथ जो है बहुत तेज़ी से हो रही होती है, तो इन्हें भी सभी पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है। और ये जो उम्र होती है बच्चों, ये अच्छी फूड हैबिट्स डालने की, ईटिंग हैबिट्स डालने की भी उम्र हो रही होती है, ठीक है। और बच्चों को ये भी सिखाना होता है वो खाना चबा चबा के खाएं, जल्दी जल्दी निकले नहीं, ये सब चीज़ें भी इसी उम्र में समझाने की होती है, ठीक है। हेल्दी स्नैक्स क्या होते हैं और फैमिली के साथ खाएं। बच्चे कई बार खाते नहीं हैं, नखरे करते हैं, इधर उधर भागना पड़ता है बच्चों के पीछे, तो ये सारी आदतें इसी एज में डलती हैं। ये ना इस टेबल में बच्चे को ऊर्जा कितनी चाहिए, एनर्जी कितनी चाहिए, प्रोटीन कितना चाहिए, ये सब बताया गया। ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। जो लेटेस्ट टेबल है 2020 की, वो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगी, तो आप वैसे ही याद करेंगे, ठीक है, कि कितने कितना पोषक तत्व चाहिए, विटामिन रेटिनॉल कितना चाहिए। रेटिनॉल होता है बच्चों विटामिन ए, बीटा कैरोटीन भी विटामिन ए होता है, है ना। आयरन कितना चाहिए यानी कि लोह तत्व कितना चाहिए, कैल्शियम कितना चाहिए। 400 मिलीग्राम है 2010 के टेबल के अनुसार, लेकिन ये आईसीएमआर जो है आरडीए चेंज हो गया है थोड़ा, वो हम लेटेस्ट वाला ही देखेंगे। गाइडलाइंस क्या हैं छोटे बच्चों को खाना देते वक्त, ठीक है, क्या दिशा निर्देश हैं। मील टाइम हमेशा फैमिली टाइम हो, सब परिवार वाले एक साथ खाएं, एंजॉयबल वातावरण हो। तो बच्चे ना जब सब खा रहे होते हैं तो बड़ी जल्दी खाते हैं, अकेले में वो नहीं खाते, उनको वो आदत नहीं पड़ डल पाती है। वैरायटी ऑफ खाने में विविधता दें, ठीक है, अलग अलग चॉइस दें खाने में, ताकि वो उनको टेस्ट भी डेवलप हो, है ना।
और ना एक रूल होना चाहिए, रेगुलरिटी होना चाहिए कि इतने बजे मील खा लेंगे हम, तो बच्चे को भी वही आदत पड़ जाती है। कुछ नई नई आइटम्स हम मेन्यू में डालें, रिपीट ना करें, ठीक है। और ऐसी डिशेस भी हों जो बच्चा, क्योंकि बच्चे को लगता है मैं खुद से खाऊं जैसे बड़े खा रहे हैं, तो जिससे बच्चा खुद हाथ में लेके खा पाए, जैसे चपाती रोल है, सैंडविच रोल है, पनीर रोल है, समोसा, इडली, इस तरह की चीज़ें भी हम बच्चे को दे सकते हैं। और बच्चे को बच्चे को क्योंकि घूमने की एक्टिव होता है, एनर्जेटिक होता है, इधर उधर खेलने की बहुत आदत होती है, तो खिला, खेलते वक्त बच्चे को खाना ना दें, उसे आदत डालें कि खाना बैठ के खाना चाहिए एक ही जगह पे, ठीक है। बच्चे को फोर्स नहीं करना चाहिए, बच्चे की चॉइस के अनुसार खाना चाहिए। बच्चे को किसी भी तरह की रिश्वत कि तुम ये खाना खाओगे तो तुम्हें ये देंगे, ये ऐसी आदतें भी नहीं डालनी चाहिए, पनिश नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब बच्चे के लिए आहार योजना बनाते समय, उसे खाना देते समय, उसके लिए मील प्लानिंग करते समय सुबह क्या खाना है, शाम को क्या दूँगी, दोपहर में क्या दूँगी, हम किन बातों का ध्यान रखें। टेक्सचर में वैरायटी लेके आएँ, विविधता लाएँ, टेस्ट में भी, स्मेल में भी, कलर्स में। बच्चों को कलर्स बहुत पसंद होते हैं तो कलरफुल मील होना चाहिए। टेक्सचर चेंज कर दो, कभी आलू का परांठा बन गया, कभी सैंडविच बन गया, और कभी आलू के कटलेट्स बन गए, और भी सब्जियाँ उसमें डल गई। बैलेंस होना चाहिए मील, संतुलित आहार होना चाहिए, सारे पोषक तत्व सही मात्रा में, सही अनुपात में होने चाहिए। मॉडरेटेड होना चाहिए मील, मतलब हर तरह की चीज़ें उसमें होनी चाहिए। फास्ट फूड भी होने चाहिए, घर का बना खाना भी होना चाहिए। स्वीट्स, आइसक्रीम की मात्रा ये नहीं बहुत ज़्यादा हो, ज़रूरत के अनुसार होनी चाहिए, है ना। ये ना एक मदर ने, जिनकी बेटी है चार साल की, उसको खाने में क्या क्या दिया है वो दिखाया है इसमें। ब्रेकफास्ट में उन्होंने पॉरेज दिया, स्कूल टिफ़िन में ये दिया, सैंडविच जैसे, लंच में ये दिया, इवनिंग स्नैक में ये, और डिनर में ये दिया। तो अब आप ना इसके बारे में सोचो, जो उन्होंने दिया उसमें क्या सारे फूड ग्रुप शामिल थे? तो मैंने फूड ग्रुप्स आपको खाद्य समूह पढ़ाए हुए हैं। अनाज, दालें, फल और सब्जियाँ, दूध और दूध से बने पदार्थ, और लास्ट में क्या है, फैट्स एंड ऑयल्स। बच्चों ये कुछ एग्जाम्पल दिए हैं कम लागत वाले स्नैक्स के, जैसे सोयाबीन की दाल और सनफ्लावर सीड से कुछ बना के, मीठी चिक्की गुड़ की, मूंगफली की, कुछ आटे को मिला के कुछ बना दिया जाए, ठीक है। ये कुछ साउथ इंडियन डिशेस, सुंडल पायसम, ढोकला, उपमा।
बेक्ड पटैटो, चिड़वा, पोहा, इस तरह के स्नैक्स भी बच्चे को दिए जा सकते हैं। और क्या है, अब स्पेशल बच्चे आ गए। स्पेशल बच्चे तो बच्चों आप जानते हो, जो विकलांग भी हो सकते हैं, बोल नहीं पाते हैं, आइज़ की कोई प्रॉब्लम है तो उनमें कोई ना कोई उनकी स्पेशल नीड होती है। तो उनको खाना खिलाते समय थोड़ी डिफ़िकल्टी तो होती है, चैलेंजेस तो होते ही हैं, लेकिन ध्यान रखना पड़ता है। तो पहला काम है ऑब्ज़र्व करें। क्या ऑब्ज़र्व करें कि बच्चे को देखें कि उसकी ईटिंग हैबिट्स को देखें, नोट करें वो कैसे खाना खाना सीख रहा है, ठीक है। उसके बिहेवियर को देखें, कहीं गुस्से वाला बच्चा तो नहीं है, खाना फेंक तो नहीं रहा, उसे किसी खा खाने से एलर्जी तो नहीं है, क्या उसे पता है कि खाना खाना चाहिए। कई चीज़ें ना ऑब्ज़र्व करके ऑब्ज़र्व करके मतलब प्रेक्षण करके भी समझ आती हैं, तब फिर हमें एक पता चल जाता है कि ये बच्चा खाना कैसे खाता है, क्योंकि हर बच्चा विशेष हो सकता है और वो अलग अलग हो सकता है। जो बच्चा विशेष होगा ना, जो स्पेशल बच्चा होगा। और फिर उनमें हमने जब उनको नोटिस कर लिया कि कैसे वो फूड हैंडल करते हैं, क्या खाते हैं क्या नहीं खाते, किस फूड से एलर्जी है, प्रेक्षण कर लिया, फिर हमें उनमें खाना खाने की तरीकों को, कौशल को विकसित करना पड़ेगा। डेवलपिंग ईटिंग स्किल्स ये हमें विकसित करनी पड़ेंगी बच्चों, उनमें खुद से नहीं होती हैं, क्योंकि किसी किसी को ना उनमें से किसी किसी बच्चे को स्पास्टिक बच्चे भी हो सकते हैं। स्पास्टिक होता है जिन बच्चों को खाना चबाने में प्रॉब्लम हो सकती है मुंह से संबंधित, तो वो खाना निगलने में भी तो वो सीधा निगलते हैं डायरेक्ट, ठीक है, इसलिए उन्हें लिक्विड फूड देना पड़ता है। जो चैलेंजिंग स्ट्रक्चर का फूड होता है, जैसे जिनकी डिफ़िकल्ट संरचना होती है मुश्किल से, जैसे टफ कटलेट वटलेट चबाना, वो नहीं चबा पाते हैं, रोटी पराठा नहीं चबा पाते हैं, तो उनको ऐसा खाना देना पड़ता है जिससे वो निगल सकें डायरेक्ट, है ना, लिक्विड की फॉर्म में। बच्चों, ऐसे बच्चों को डांटना नहीं चाहिए, पनिशमेंट नहीं देना चाहिए, उनको जो पसंद है वो देना चाहिए। किसी फूड से उन्हें एलर्जी है तो वो हटा देना चाहिए उनके मील में से, है ना, और उनको आराम से बिठा के खिलाना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि उनमें आदत पड़ जाए और वो धीरे धीरे सीख जाएं खुद से अपना खाना खाना। तो विद्यालय पूर्व जो बच्चे होते हैं उन्हें भी का भी टीकाकरण होता है और उनका भी टीकाकरण का शेड्यूल होता है एज वाइज, तो वो आप देख लीजिए। पंद्रह से महीने से अठारह महीने पर एमएमआर का टीका लगता है, सोलह महीने से दो साल तक भी डीपीटी का लगता है, दो साल पे टाइफॉइड वैक्सीन दी जाती है, वैक्सीन टाइफॉइड की दवा दी जाती है, पाँच साल पे भी लगता है। फिर दस साल से सोलह साल के बीच में टेटनस का भी लगता है, विटामिन ए की ड्रॉप्स भी पिलाई जाती हैं।
तो बच्चों यही चीज़ हिंदी में है आपके विद्यालय पूर्व बच्चों का पोषण, स्वास्थ्य और स्वस्थता, कितनी ऊर्जा चाहिए, ये मैं अभी आपको टेबल कराऊंगी। हिंदी में पॉइंट्स, दिशा निर्देश मैंने आपको समझा दिए। संतुलित भोजन की योजना बनाते समय ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, विविधता, संतुलन और संयम का नियम। एग्जाम्पल भी दिया है उन्होंने कि एक मदर अपने बच्चे के लिए ये ये देती है, तो आपको चेक करना है कि सारे पोषक तत्व हैं या नहीं विद्यमान। कम लागत वाले स्नैक्स का उदाहरण भी दिया है इन्होंने, देखिए मैंने करा दिया अभी आपको। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को खिलाना, प्रेक्षण, ऑब्जर्व करना उन्हें, भोजन खाने का, भोजन करने का कौशल विकसित करना। बच्चों उनमें वो आदत धीरे धीरे आती है, टाइम लगता है क्योंकि वो स्पेशल बच्चे हैं, उनके लिए विशेष आहार भी हमें देने पड़ते हैं कई बार। विशेष आहार है मतलब पतला करके, जिनको स्पास्टिक की प्रॉब्लम है, स्पास्टिक बीमारी में क्या होता है, निगलने की क्षमता, चबाने की क्षमता नहीं होती है। ठीक है बच्चों, जिन बच्चों में ऑटिज़म का रोग होता है तो वो खाना सूंघ भी नहीं पाते हैं, स्मेल भी नहीं कर पाते हैं, टेस्ट भी नहीं कर पाते हैं, तो वो कई बार बहुत खा लेते हैं, है ना, जिससे उनका वज़न भी बढ़ जाता है। इम्यूनाइजेशन का ये शेड्यूल दिया है, देखिए, देखा आपने। अब आगे चलते हैं बच्चों, स्कूल जाने वाले बच्चे, जो बच्चे स्कूल जाते हैं सात से बारह साल की उनकी उम्र होती है, ठीक है, और उनके लिए विशेष क्या-क्या ध्यान रखा जाता है। तो ऐसे में बच्चों आदत तो उनको पड़ ही जाती है खाना पीना खाने की, और बच्चे बड़े भी हो जाते हैं सात साल की उम्र तक, स्कूल जाने लगते हैं, लेकिन कुछ गाइडलाइंस उनके लिए भी हैं जो हमें ध्यान में रखनी है, जैसे विविधता लाना, फिर से वही वाला, इम्यूनाइजेशन वाली बात इसमें नहीं आएगी। इसमें ये बताया गया है नौ साल की उम्र तक पोषण संबंधी आवश्यकताएं लड़के लड़कियों की सेम होती है, लेकिन बाद में दस से बारह साल में लड़कों को अधिक ऊर्जा चाहिए होती है, तो इनका मतलब उनको भोजन की मात्रा भी अधिक देनी पड़ती है लड़कों को, है ना।
लड़कियों के मुकाबले। इसके अलावा बच्चों, वही सब बातें एम्स फॉर वैरायटी, जब हम बच्चों के लिए आहार योजना बनाएँ, विविधता लाएँ, गुड न्यूट्रिशन दें, अच्छा पोषण दें जिसमें सभी पोषक तत्व विद्यमान हो, संतुलित आहार हो, सभी खाद्य समूह से आहार हो, ठीक है। और इन आजकल बच्चों में ना मोटापे की समस्या ज़्यादा हो रही है, तो इन सब चीज़ों का हम विशेष ध्यान रखें कि उनको fatty food, fried food, momos, बाहर का जंक फ़ूड ना खाने दें। तला भुना, नमक और चीनी, इन सब का भी कंट्रोल में, डाइट में कम से कम ध्यान रखें कि इनको भी ज़्यादा मात्रा ना हो, ज़रूरत के अनुसार हो। ये हम इंश्योर करें हमेशा कि बच्चों में नाश्ता करने की आदत हो। और हाई सोडियम इंटेक यानी कि नमक का ज़्यादा सेवन मना करें, क्यों? उससे ब्लड प्रेशर बढ़ता है। बच्चों में ये आदत ना आए कि वो बार बार अपना ब्रेकफास्ट स्किप कर रहे हैं, नाश्ता ना छोड़ें, है ना। बच्चों को भी हम इन्वॉल्व करें कि बच्चों क्या खाओगे, तो उनके लिए आहार योजना बनाते समय हम ये उनको ही इन्वॉल्व कर लें, उनसे पूछें उनकी चॉइस, उन्हें क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, इसको कैसे अट्रैक्टिव बनाया जा सकता है। तो जब बच्चों को हम इन्वॉल्व करेंगे तो वो और ज़्यादा अपने मनपसंद की चीज़ जो उन्होंने बताई है खाएंगे। ये एक एग्जाम्पल दिया है। अब आप इसमें क्या करेंगे, आप खुद से इवेलुएट करेंगे कि जो बच्चों को ब्रेकफास्ट में, टिफ़िन में, लंच में, शाम को, रात में खाने में दिया गया, क्या वो सभी पोषक तत्व उसमें विद्यमान थे, क्या सभी खाद्य समूह से भोजन लिया गया था। गांव के इलाकों में, रूरल एरियाज़ में बच्चों कुछ चीज़ें चेंज हो सकती हैं, ऊपर से अलग हो सकती हैं, जैसे पुट्टू दे सकते हैं, इडली डोसा दे सकते हैं, ठीक है, कुछ सस्ती चीज़ें हो सकती हैं। अब आते हैं फैक्टर्स, कौन से कारक प्रभावित करते हैं बच्चों में आहार संबंधी आदतों को लेके। फैमिली एनवायरनमेंट, अगर फैमिली जो है सपोर्टिव है, ध्यान रखने वाली है कि किस तरह का आहार अच्छा होता है, हेल्दी होता है, है ना, योगा और इन सब पे ध्यान देती है, तो बच्चों में भी वही आदतें डल जाती हैं। मीडिया, मीडिया का बहुत प्रभाव पड़ता है। पेप्सी, कोका कोला, इन सब के ऐड देख के बच्चे उसी हिसाब से सोचते हैं, मैगी खाने का उनका दिल करता है, ठीक है, तो वो हेल्दी फूड से थोड़ा सा हट जाते हैं। टीवी चैनल्स का ये प्रभाव पड़ता है। दोस्तों का प्रभाव पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी। तो बच्चे स्कूल में होते हैं, जो ज़्यादातर बच्चे अपने फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग चलते हैं और जो फ्रेंड्स खाते हैं वो भी वही खाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स को हम पॉजिटिवली भी ले सकते हैं। अगर बच्चों दोस्त ये सलाह दें और दोस्तों को ये पता हो, बच्चों के फ्रेंड्स को, कि उनके लिए हेल्दी मील कौन सा है तो बच्चे ज़रूर हेल्दी मील फॉलो करेंगे। और फिर है सोशियो कल्चर, जो हमारी सोसाइटी में, हमारे कल्चर में भी, जैसे साउथ इंडियन हैं तो वो साउथ इंडियन डोसा इडली ज़्यादा पसंद करते हैं, पंजाबी फैमिली से है तो बच्चा छोले भटूरे ज़्यादा खाता है। और इन बच्चों में ना एक इरेटिक एपिटाइट की, मतलब भूख लगी तो लगी और दूसरी पल भूख ना लगी, मूड्स जो हैं बार बार चेंज होते रहते हैं। तो बच्चों में हम हेल्दी हैबिट्स कैसे डालें, हेल्दी हैबिट्स डालने का क्या क्या तरीका है कि हम उनको पिज़्ज़ा बर्गर की जगह bowl of fruits, vegetable salad ये दे दें टीवी देखते समय, कि वो फ्रूट्स खाएं उस वक्त टीवी देखते समय, ये अच्छी आदत है, उस वक्त वो चिप्स ना खाएं। दूसरा है फिज़िकल एक्टिविटी, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज, योगा, इस सबको प्रमोट करें। फूड सेफ्टी, बच्चों को ध्यान रहें कि हमेशा फल जो खाएं धोकर खाएं, काट कर खाएं, है ना। और आजकल तो कोविड से संबंधित सिचुएशन है तो सैनिटाइज़ भी हम करते हैं अपने पैकेट्स, अपने फूड को, है ना, अच्छे से धोते हैं। इंश्योर और बच्चों में ये भी ध्यान रहे कि बच्चे ना ज़बरदस्ती खाना ना खाते रहे। खाना इसलिए नहीं होता कि खाना प्यार का सब्सटीट्यूट है कि प्यार में खिलाए जा रहे हैं खिलाए जा रहे हैं। बच्चे की आवश्यकता अनुसार, उम्र के अनुसार उनको खाना दिया जाए, फोर्स ना किया जाए, इससे उनका वज़न ही बढ़ेगा। तो दोहरा भार क्या है भारत पर कुपोषण का, मोटापा भी देखने को मिलता है और अंडर न्यूट्रिशन, अल्प पोषण भी मिलते हैं। और मोटापा है तो डायबिटीज़ और ऐसी चीज़ें भी आजकल बच्चों में कम उम्र से ही दिखाई दे रही हैं, इस तरह की बीमारियां। मिड डे मील स्कीम हमारी सरकार द्वारा चलाया गया है। अल्प पोषण के लिए, अल्पपोषित जो बच्चे होते हैं उनके लिए स्पेशली पहली से आठवीं कक्षा तक के बच्चों को, पेरेंट्स को इससे खुशी हुई, क्यों? क्योंकि स्कूल में मील मिलने लगा, बच्चों का पोषण अच्छा हुआ, बच्चों की कंसंट्रेशन बढ़ी पढ़ाई में, अटेंडेंस बढ़ी, तो इसके कई फ़ायदे हुए। तो ये स्कूल हेल्थ प्रोग्राम का ये फ़ायदा रहा। मिड डे मील स्कूल पे आपका क्वेश्चन आ सकता है। ये आपकी कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग, पूरक आहार, कुपोषण, कुपोषण क्या होता है, अल्प पोषण भी और ओवर न्यूट्रिशन भी, अति पोषण भी। ओबिसिटी क्या होती है, मोटापा, जब फैट बॉडी में ज़्यादा हो जाए। हाइपरटेंशन होता है, हाई ब्लड प्रेशर। डायबिटीज़ क्या होती है, मधुमेह, ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा अधिक होना। क्वेश्चंस करोगे बच्चों ये खुद से, हिंदी में भी ये सब दिया है। विद्यालय जाने वाले बच्चों के लिए पोषण संबंधी आवश्यकता।
अब बच्चों मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ इस टेबल में कि उनको बच्चों को ऊर्जा कितनी चाहिए। तो आप सिर्फ इस चीज़ पे देखो, जन्म से लेके ज़ीरो टू सिक्स मंथ, छः से बारह महीने, बच्चे एक से तीन साल, चार से छः साल, सात से नौ साल, फिर दस से बारह साल के बॉयज़ लड़के, उनकी अलग रिक्वायरमेंट हो गई, लड़कियों की अलग हो गई, मैंने अभी बताया था ना। तो आप एनर्जी देख लो, शिशु को जो जन्म से छः माह तक का कितनी ऊर्जा चाहिए, एनर्जी 530 है ना। ये एस्टिमेटेड है, एस्टिमेटेड का मतलब होता है अनुमानित, अनुमान लगा के इतनी तो चाहिए ही चाहिए। जन्म से छः माह तक को 530 किलो कैलोरी ऊर्जा चाहिए। प्रोटीन कितना चाहिए, सात ग्राम। छः महीने से बारह महीने तक का शिशु है तो प्रोटीन कितना चाहिए, देखो नौ ग्राम, है ना। बच्चे हैं, चिल्ड्रन हैं एक से तीन साल के, तो कितनी ऊर्जा चाहिए, ग्यारह सौ दस। चार से छः साल का है तो तेरह सौ साठ, सात से नौ साल का है सत्रह सौ। इस तरह से आप देख सकते हो। आप अन्य विटामिन्स, कैल्शियम, आयरन, जिंक, किसी भी विटामिन के बारे में जान सकते हो उम्र के हिसाब से। इसे यही है आर डी ए लेटेस्ट, है ना बच्चों। तो इस हिसाब अब ये चैप्टर आपका क्लोज होता है चैप्टर नाइन, और आप इसकी तैयारी करिए अच्छे से।